सो हे गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे pm kisan samman nidhi yojana के बारे में। सो यदि आप pm Kishan Samman Nidhi Yojana के तहत ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हो तो इसका प्रोसीजर 2023 में बहुत ही इजी हो चुका है। आप खुद से अपना ई केवाईसी भी कंप्लीट कर सकते हो। अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद आप pm kisan samman nidhi yojana के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। सो आज के इस वीडियो में हम आपको pm kisan samman nidhi yojana के तहत आप ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर पाओगे, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाला हूँ। सो वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों आपको इस काम को करने के लिए P M Kisan dot G O V dot in के इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। यहाँ नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, then आपका इंटरफेस कुछ इस प्रकार से ओपन होगा। आपको यहाँ पर कुछ बेसिक जानकारी देनी है। सबसे पहले अगर आप रूरल एरिया से बिलोंग करते हो तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अर्बन एरिया से बिलोंग करते हो तो आप इस सेकंड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। Then आपको यहाँ पर अपने आधार कार्ड नंबर फिलअप करने, जो वैलिड मोबाइल नंबर होगा वो आप यहाँ पर फिल करेंगे। यहाँ पर आपको स्टेट सेलेक्ट करने, आप अपने अकॉर्डिंग जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हो आप ऑप्शन की मदद से यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। कैप्चा आपको देखने को मिलेंगे, एज it is आप यहाँ फिल करेंगे एंड गेट ओटीपी ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जो मोबाइल नंबर आपने यहाँ पर फिलअप किया उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को आप यहाँ पर फिल करेंगे एंड यहाँ पर आपको कैप्चा देखने को मिलेगा, एज it is आप यहाँ फिल करेंगे एंड सबमिट करेंगे। Then आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को आप यहाँ फिल करेंगे एंड वेरीफाई आधार ओटीपी पर क्लिक करके आधार की मदद से आप इस आईडी को केवाईसी के द्वारा कंप्लीट करेंगे। Then guys आपके कुछ बेसिक डिटेल ऑटोमेटिक फैच हो जाएंगे जो आपके आधार कार्ड में रजिस्टर होगा। Then बाकी सारे डिटेल आपको फिलअप करनी होंगी। सबसे पहले आपको अपने डिस्ट्रिक्ट नेम यहाँ ऑप्शन की मदद से सेलेक्ट करनी है। आपकी जो भी सब डिस्ट्रिक्ट होगी ऑप्शन आ जाएंगे, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ ऑप्शन की मदद से सेलेक्ट करेंगे। Then यहाँ पर आपको ब्लॉक के ऑप्शन आ जाएंगे जो आप अपने ब्लॉक को सेलेक्ट करेंगे। Then यहाँ से आप अपने विलेज को सेलेक्ट करेंगे जो भी आपकी विलेज होगी। यहाँ पर आपको farmers personal detail fill up करनी है। देख सकते हैं आपका नेम जेंडर देखने को मिल जाए, कैटेगरी आप यहाँ पर देख सकते हो, जनरल हो तो सेलेक्ट कर सकते हो, ओबीसी हो तो आप जनरल ऑप्शन को ही सेलेक्ट करेंगे, otherwise S C S T candidate हो तो आप यहाँ अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको यहाँ फार्मर टाइप देखने को मिल जाएगा, स्मॉल हेक्टेयर यानी 1 से 2 हेक्टेयर के बीच में आपका ज़मीन है तभी आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। इसके लिए आप यहाँ स्मॉल ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। Then आपकी बाकी सारी डिटेल यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगी। यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट है लैंड रजिस्ट्रेशन आईडी देनी है। यदि आप झारखंड स्टेट से बिलोंग करते हो तो मैं आपको बता देता हूँ कैसे आप यहाँ पर प्राप्त कर सकते हो। ऑनलाइन आओगे jharbhumi dot jharkhand dot G O V के डॉट इन के ऑफिशियल वेबसाइट पर, यहाँ पर ऑनलाइन लगान का ऑप्शन मिल जाएगा। इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे, then page इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। रजिस्टर टू ऑप्शन पर यहाँ पर आप क्लिक कर लीजिएगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आप कुछ ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर सबसे पहले आप अपनी जो भी जिला होगी वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, उसी अकॉर्डिंग अंचल ऑप्शन मिल जाएंगे तो आप अपने अकॉर्डिंग अंचल को सेलेक्ट करेंगे। हल्का नेम देखने को मिल जाएगा, सेलेक्ट करेंगे। मौजा आपका जो भी होगा आप यहाँ से अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे।
आप यहाँ पर भाग, रैयत के नाम या फिर आप प्लॉट नंबर से भी खोज सकते हो, अदरवाइज समस्त पूंजी आप खोजना चाहते हो तो सेलेक्ट करेंगे। कैप्चा एज it is आप यहाँ पर फिल करेंगे, ऐड खोजिए ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। लिस्ट में जिस भी कैंडिडेट की नेम होगी सारी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। रैयत का नाम में आपका जो भी नेम होगा उसके साइड में आपको देखिए ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर आपकी जो भी डिटेल होगी वह देखने को मिल जाएगी। आपको लैंड रजिस्ट्रेशन आईडी प्राप्त करने के लिए पिछली भुगतान देखे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। Then guys आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो भी डिपॉजिटर आईडी होगा, लैंड रजिस्ट्रेशन नंबर, वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। सिंपली आप इसे यहाँ से कॉपी कर लेंगे। Then यहाँ पर आने के बाद लैंड रजिस्ट्रेशन आईडी में यहाँ पर आप पेस्ट कर लेंगे। आपका जो भी राशन कार्ड नंबर होगा वो आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसी के साथ यदि आप पीएम किसान मानधन योजना से रिलेट करते हो, वहाँ पर भी आपने अप्लाई करा है तो आप यहाँ यस करेंगे, अदरवाइज जनरली आप यहाँ पर नो कर सकते हैं। नीचे सेक्शन में आपका ऑनरशिप के डिटेल देखने को मिल जाएंगे। यदि आप सिंगल यूजर हो तो आप यहाँ फर्स्ट ऑप्शन पर सेलेक्ट करेंगे। यदि आपका ज्वाइंट लैंड होल्डिंग डिटेल है, जैसे कि अगर आपके फैमिली के साथ आपके भाई बहन सभी का नाम है आपके फैमिली में उस जमीन पर, तो आप यहाँ जनरली ज्वाइंट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ ज्वाइंट ऑप्शन पर क्लिक करिएगा, यहाँ पर आपको ऐड सेक्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको सारी डिटेल ऐड करनी होगी, जिसके अकॉर्डिंग आप यहाँ ऐड ऑप्शन पर क्लिक करिएगा तो यहाँ पर आपको सारी डिटेल देने के ऑप्शन आ जाएंगे, जिसमें सर्वे खाता नंबर आप यहाँ पर फिल करोगे, टैग खसरा नंबर फिल करेंगे, एरिया आप यहाँ पर फिल करेंगे, लैंड ट्रांसफर स्टेटस आपका क्या है वो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, जिसमें अगर आपका 1/2/2019 के पहले हुआ है तो आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। यदि आपके नाम पर 1/2/2019 के बाद में हुआ है तो आप यहाँ सेकंड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके अकॉर्डिंग आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड यहाँ पर आपको लैंड ट्रांसफर डिटेल देनी होगी, यदि हस्बैंड के डेथ के बाद आपके नाम पर ट्रांसफर हुआ है या फिर फादर की डेथ के बाद, या फिर आपका यहाँ पर देख सकते हो परचेस किए हो अपने लैंड को, तो आप यहाँ अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे जो भी आपका डिटेल होगा। Then यहाँ पर लैंड विजिटिंग डेट देना होगा, जिस डेट को आपके नाम पर यह ज़मीन जो है आपके नाम पर हुई थी, वो सारी डिटेल आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, जिसमें आप यहाँ पर सबसे पहले ईयर को सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ से आप अपने मंथ को सेलेक्ट कर लेंगे जो भी आपकी मंथ होगी, एंड यहाँ से अपने डेट को सेलेक्ट करेंगे। इस प्रकार से डिटेल फिलअप करने के बाद आप यहाँ जनरली ऐड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। Then आपकी जो भी डिटेल होगी वह इस प्रकार से ऐड हो जाएगी, जिससे आप चेकआउट कर सकते हैं। इसी के साथ अदर कोई भी आपकी फैमिली डिटेल है जो आप देना चाहते हो तो आपको फिर से यही ऑप्शन यहाँ देखने को मिल जाएगा। आप इसी प्रकार से सारी डिटेल को फिलअप करने के बाद ऐड ऑप्शन पर क्लिक करके अपने सारे फैमिली मेंबर को यहाँ से ऐड कर लेंगे। Then guys यहाँ पर आपको दो डॉक्यूमेंट अपलोड करनी है, लैंड रिकॉर्ड और यहाँ पर आपको आधार कार्ड अपलोड करनी है। लैंड रिकॉर्ड में आपकी जो भी खतौनी होगी वो आप यहाँ पर चूज फाइल ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपनी खतौनी डिटेल को यहाँ से अपलोड कर लीजिएगा। इस प्रकार से आप पीडीएफ फॉर्मेट में भी अपलोड कर सकते हैं। इसी के साथ आधार कार्ड आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं, जैसे कि एक सिंगल कैंडिडेट मालिक हैं अपने ज़मीन के, तो आप यहाँ अपना आधार कार्ड अपलोड करेंगे। इसी के अकॉर्डिंग अगर बहुत सारे हैं आपके फैमिली मेम्बर आपके नाम है तो आप अपने सारे फैमिली मेम्बर के आधार कार्ड भी यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं।
तो इसके लिए भी चूज फाइल ऑप्शन पर क्लिक करेंगे एंड अपने आधार कार्ड को यहाँ से अपलोड कर लेंगे। सारी डिटेल इस प्रकार से फिलअप करने के बाद आप जनरली यहाँ सेव ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। Then आपकी आईडी यहाँ पर रजिस्टर हो जाएगी, आप यहाँ पर अप्लाई कंप्लीट भी हो जाएगा। अब आपको अपने एप्लीकेशन स्टेटस को चेक करना है। सिंपल इसी वेबसाइट पर आएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा status of self register farmer CSC farmer, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। Then यहाँ पर आप कुछ डिटेल फिलअप करनी है, अपने आधार कार्ड नंबर यहाँ पर फिल करेंगे एंड जो भी कैप्चा देखने को मिलता है यहाँ पर फिल करने के बाद आप यहाँ से सर्च ऑप्शन पर क्लिक करके सर्च कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ सर्च ऑप्शन पर क्लिक करते हैं then आपका जो भी एप्लीकेशन स्टेटस होता है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। आप यहाँ देख सकते हो फिलहाल स्टेटस हमारा पेंडिंग अप्रूवल के लिए है सब डिस्ट्रिक्ट या फिर ब्लॉक लेवल पर। तो आप यहाँ से आप अपने स्टेटस को चेकआउट कर सकते हैं। जैसे ही यहाँ पर ब्लॉक लेवल से आपका जो भी डिटेल है वह वेरीफाई होता है, then आपका जो भी PM Kishan Samman Nidhi Yojana का अमाउंट होता है, बेनिफिट होता है, वो आप तक मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। सो इस प्रकार से आप PM Kishan Samman Nidhi Yojana के तहत ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हो।
सो I hope इस वीडियो की मदद से आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। सो वीडियो पसंद आए तो वीडियो एक लाइक करने के साथ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी और topic को लेकर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।